Welcome to next exam. आज है 23 जनवरी 2023 और 23 जनवरी 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया? तो अभी अस्का पुलिस स्टेशन को 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब माइंड में तो क्लिक जरूर कर गया होगा कि ये अस्का पुलिस स्टेशन कहां पे है, तो ये उड़ीसा के गंजम जिले में है अस्का पुलिस स्टेशन, और इसे 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया। अब ये उड़ीसा में है, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप, और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस 1 अप्रैल को मनाया जाता है। अच्छा, अभी 15 में हॉकी विश्व कप का उद्घाटन उड़ीसा के कटक में हुआ है। विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य उड़ीसा बना है। उड़ीसा सरकार ने लंपी त्वचा रोग का निःशुल्क टीकाकरण करने की घोषणा की है और उड़ीसा सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की। उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन ने कहां सबसे बड़ी मानव लाल रिबन श्रृंखला बनाई है? तो राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन ने अभी भुवनेश्वर में सबसे बड़ी मानव लाल रिबन श्रृंखला बनाई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन, इसकी स्थापना कब हुई? 1921 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? वे हेकाली जिमोमी। कौन है? वे हेकाली जिमोमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला online gaming centre of excellence किस प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला online gaming centre of excellence अभी मेघालय में स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मेघालय, तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और मेघालय के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अभी प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय में मेघालय टॉप पर रहा है। मेघालय सरकार ने एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब का अनावरण किया। वांगला महोत्सव मेघालय में मनाया गया। मेघालय के मुख्यमंत्री ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया। मेघालय में स्थित मोम लुह गुफा को पहली भारतीय भू विरासत साइट के रूप में मान्यता मिली है। इतना आप मेघालय के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के कार्यकारी निदेशक के रूप में चुना गया? तो अभी इंगर एंडरसन को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि UNEP, United Nation Environment Programme, इसके कार्यकारी निदेशक के रूप में चुना गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब इंगर एंडरसन को चुना गया तो आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं इंगर एंडरसन। अच्छा, अभी बीआरओ में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी सुरभि जखमोला बनी है। रत्न एवं आभूषण परिषद के चेयरमैन संयम मेहरा चुने गए। भारत पे ने सीईओ के रूप में नलिन नेगी को नियुक्त किया। सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी शिबा चौहान बनी है और पंकज मोहन ने भारतीय वायुसेना की पश्चिमी कमान संभाली है। तो ये अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट है, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डेविड क्रॉस्बी का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो डेविड क्रॉस्बी ये एक गायक थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे अमेरिकी रॉक लीजेंड डेविड क्रॉस्बी और अभी इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित पुरुष वर्ग में ढाका मैराथन 2023 में कौन चैंपियन बना है? तो अभी स्टेनली किप्रोटिच वेट ढाका मैराथन 2023 में पुरुष वर्ग में चैंपियन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं स्टेनली किप्रोटिच वेट और यही अभी ढाका मैराथन में पुरुष वर्ग में चैंपियन बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी प्रदेश सरकार अपने पहले सरस मेले की मेजबानी करेगी? तो सरस मेला 2023 इसकी मेजबानी अभी जम्मू कश्मीर सरकार करेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब सरस मेला, इस मेले में देश भर के शिल्पकार और महिला स्वयं सहायता समूह अपने शिल्प, हस्तशिल्प, हथकरघा और खाद्य पदार्थों को प्रदर्शित करेंगे। अच्छा, जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। अभी कश्मीर में चेन्नई कला की शुरुआत हुई। जम्मू कश्मीर ने पहली बार जनजातीय शीतकालीन महोत्सव की मेजबानी की। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश तासी राबस्तान को नियुक्त किया गया। और जम्मू कश्मीर में ऊधमपुर में तीन दिवसीय हथियार फायरिंग प्रतियोगिता संपन्न हुई है। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दच्चीग्राम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है और doctor Salim Ali national park भी जम्मू कश्मीर में है। अच्छा, जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, मानसबल झील है और गंगाबल झील है। इतना आप जम्मू कश्मीर के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की पुलिस ने साइबर कांग्रेस पहल की शुरुआत की? तो अभी तेलंगाना की पुलिस ने साइबर कांग्रेस पहल की शुरुआत की है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब तेलंगाना, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना की गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन। अभी तेलंगाना पुलिस महानिदेशक के रूप में अंजनी कुमार ने पदभार ग्रहण किया है। तेलंगाना में नीम के पेड़ों की पत्तियाँ डाईबैक रोग से प्रभावित पाई गईं। तेलंगाना सरकार ने कांटी बेगुलू योजना को फिर से लॉन्च किया है। अभी हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है। तेलंगाना सरकार ने आसरा पेंशन शुरू की है। तेलंगाना सरकार अनुसूचित जाति के आरक्षण को 6% से बढ़ाकर 10% करेगी। भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित होगा और भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया हैदराबाद में विकसित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के विजेताओं को सम्मानित किया गया? तो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं पीयूष गोयल। अभी इनके द्वारा राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के विजेताओं को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना शुरू की? तो अभी पंजाब सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना शुरू की। इसमें क्या है, नाइन्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक के जो गवर्नमेंट स्कूल हैं उनको स्कूल ऑफ एमिनेंस में कन्वर्ट किया जाएगा। तो इसकी शुरुआत पंजाब ने की है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब पंजाब तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अभी राखी गुप्ता भंडारी ने पंजाब के राज्यपाल के प्रधान सचिव का पद संभाला है। पंजाब सरकार ने गानों में हथियारों के प्रदर्शन पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। पंजाब सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना की वापसी की है। एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन पंजाब में हुआ है। पंजाब चार बागवानी एस्टेट स्थापित करेगा। पंजाब सरकार ने राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को मासिक वजीफा देने की घोषणा की है। और पंजाब सरकार ने फिजिकल स्टाम्प को पूरी तरह से खत्म कर दिया है, यानी कि अब पंजाब में टोटल ए स्टाम्प की व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने national sports club of India snooker open crown 2023 जीता है? तो ये लक्ष्मण रावत ने जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं लक्ष्मण रावत और इन्होंने ही national sports club of India snooker open crown 2023 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने तेरहवीं अंतर्राष्ट्रीय नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो अभी अपने देश भारत ने तेरहवीं अंतर्राष्ट्रीय नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी की अध्यक्षता ग्रहण की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पर्यटन मंत्रालय द्वारा पहला विश्व पर्यटन निवेशक शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो अभी पर्यटन मंत्रालय के द्वारा पहला विश्व पर्यटन निवेशक शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 इसमें अपना देश भारत चौथे नंबर पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब इंडिया चौथे पे है तो पहले, दूसरे और तीसरे पे कौन है? पहले पे है यूएसए, दूसरे पे है रसिया और तीसरे पे है चाइना और चौथे पे है अपना देश भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस ब्रिटिश भारतीय को freedom of city of London award से सम्मानित किया गया? तो अभी मनीष तिवारी को Freedom of City of London award से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं ब्रिटिश भारतीय उद्यमी मनीष तिवारी, इन्हीं को Freedom of City of London award से सम्मानित किया गया। अच्छा, अभी अंबिका सुथन मंगड़ ने उड़कुझल पुरस्कार जीता है। 2022 के लिए एकलव्य पुरस्कार पंकज अडवाणी को प्रदान किया गया। Rising star of the year पुरस्कार के लिए अंतिम पंघाल को नामित किया गया। अवनी लेखरा को para sports person of the year का पुरस्कार मिला है और गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किसने हॉकी विश्व कप के इतिहास की पहली बड़ी जीत दर्ज की है? तो अभी नीदरलैंड ने हॉकी विश्व कप के इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नीदरलैंड ने चिली को हराकर ये हॉकी वर्ल्ड कप के इतिहास की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है। और मैक्सिमम स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन का आंसर सही दिया। मैं आपको हर बार बोलता हूं, जब भी मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछूं उसका आंसर आप डिटेल में लिखा करो। जितना डिटेल में आप लिखोगे उतनी चीजें आपको आसानी से याद रहेंगी। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में मणिपुर, मेघालय और किस राज्य ने 21 जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.